आज हम बात करने वाले हैं वोल्केनिज्म के बारे में, ठीक है। ट्राई टू बी, ज्यादा नहीं कराऊंगा, बट लेट इट, जितना भी होता है उतना देखने को करेंगे हम। So that was revision for you people. Then let us start with volcanism. अब वोल्केनिज्म क्या चीज है? वोल्केनिज्म इज दैट फिनोमिना जहां पे क्या हो रहा है, जहां पे अंदर से मोल्टन रॉक्स, मोल्टन अंदर मतलब मोल्टन रॉक कहां से, मोल्टन रॉक्स फ्रॉम एस्थेनोस्फीयर, ये मोल्टन रॉक जो है कहां पे आती हैं, ये सरफेस में आती हैं। इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, वल्कनिज्म कहते हैं, ठीक है। It is basically eruption of molten rocks. ये मोल्टन रॉक्स जब सरफेस के ऊपर आती हैं, then this particular phenomena is called as volcanism, ठीक है। Phenomena of this molten rocks coming into the surface. अब कई कई बार ये मोल्टन रॉक्स जो हैं दे आर अलोन, मींस ये मोल्टन रॉक्स कल मोल्टन रॉक्स ही निकल के आ रही है, मैग्मा के, मैग्मा की फॉर्म में आती हैं और फ्लो करती हैं, जैसे रिवर फ्लो करती है। कई कई बार क्या होता है, इसमें डस्ट, गैसेस, बाकी जो है पायरोक्लास्टिक्स, इस तरह की चीजें भी इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है नहीं। सो दैट इज वाई इसके अंदर से कई कई बारी आपको इरप्शन अगर इस तरह से देखोगे तो कई कई बारी क्या होता है, सिर्फ मैग्मा निकलता दिखता है, बट कई कई बारी यहाँ से क्या आपको इस तरह के गैस के पार्टिकल्स या डस्ट के पार्टिकल्स भी निकलते दिखते हैं, ठीक है। All of these activities are collectively called as volcanism, ठीक है। गैस निकलना, डस्ट निकलना, पायरोक्लास्टिक्स निकलना। पायरोक्लास्टिक का मतलब क्या होता है? Pyroclastic is nothing but molten rocks. Pyro means what? Fiery. Pyro जो है Greek word, it, it is, uh, means hot, and clastic means clastic बहुत सारे मिनरल्स का चिपका होना, ठीक है नहीं, बहुत सारे रॉक मटेरियल या मिनरल मटेरियल का चिपका होना। तो पायरोक्लास्टिक इज नथिंग बट आप ऐसे कह सकते हो पिघले हुए अंगारे, it is like molten rocks जो जो है क्या करती हैं, फ्लाई करती हैं। क्यों? बिकॉज नीचे से जो है बहुत ज्यादा प्रेशर है, वेरी हाई प्रेशर, एंड इस हाई प्रेशर से जब मैग्मा ऊपर पहुंचता है तो प्रेशर रिलीज होता है and it leads to a lot of what, it leads to a big explosion कई की बारी, ठीक है कि नहीं। Again this particular volcanic phenomena is very closely associated to the plate boundaries, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं कि आप वोल्केनिज्म के फिनोमिना या वोल्केनो के फिनोमिना को क्या आप एक्सप्लेन कर सकते हो, तो आप कर पाओगे। इट इज वेरी इजी। अगर आप प्लेट टेक्टोनिक्स के बारे में जानते हो then it is very easy to do, ठीक है नहीं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया था डाइवर्जेंस के बारे में, जब प्लेट्स डाइवर्ज करती हैं तो नीचे एस्थेनोस्फीयर से क्या होता है, इस तरह का मोल्टन रॉक्स बाहर निकलती हैं, तो this is what, this is also volcanism, है कि नहीं। ये मैंने आपको बताया था, दो प्लेट्स हैं, दो प्लेट्स दूर जा रही हैं तो नीचे जगह जो है खाली हुई, यहाँ से क्या हुआ, अंदर से मोल्टन रॉक्स बाहर आती हैं और वो क्या होती है, ठंडी होती हैं और नई रॉक या नई क्रस्ट बनाती हैं। This is also volcanism. Similarly मैंने आपको बताया था जब दो प्लेट्स, जब दो लिथोस्फेरिक प्लेट्स क्या करती है, एक प्लेट दूसरे प्लेट के नीचे चली जाती है, इससे क्या होता है, ये प्लेट्स जो रॉक्स हैं मेल्ट कर जाती हैं, इवेंचुअली इन दरारों से बाहर आती हैं और यहाँ पे इरप्ट होती हैं। This is also what, this is also volcanism, this is also volcanism, ठीक है कि नहीं? इसमें हम लोग आ, मतलब दिस इज बेसिकली व्हाट कि बाउंड्रीज के मूवमेंट से या फिर प्लेट टेक्टोनिक में जो भी आपकी मूवमेंट हो रही है, इससे हम लोग वोल्केनिज्म को एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है कि नहीं? Understood? This is how volcanism is explained. फिर हम volcanoes को क्लासीफाई करने की कोशिश करते हैं। ये मैंने आपको बता तो दिया, बट volcanoes को हम किस तरह से देखते हैं, किस टाइप का ये वोल्केनो किस टाइप का, ये वोल्केनो किस टाइप का, इस तरह से हम इसे क्लासीफाई करने की कोशिश करते हैं। पहला, ये क्लासिफिकेशन अलग-अलग तरह से हो सकती है। पहला हम लोग करते हैं in the form of periodicity, जो आप जनरली अपनी एनसीईआरटीज में देखते हो कि periodicity के फॉर्म में आप किस तरह से volcanoes को क्लासीफाई करते हो। Periodicity मीन्स कि कितनी फ्रीक्वेंसी में ये इरप्ट हो रहे हैं, कितनी फ्रीक्वेंसी में यहाँ से लावा निकल रहा है या इसके अंदर एक्टिविटीज हो रही हैं। ठीक है, तब इसे हम तीन टाइप से देखते हैं। एक होता है आपका एक्टिव वोल्केनो, एक होता है आपका डॉर्मेंट, और तीसरा होता है आपका एक्सटिंक्ट वोल्केनो। एक्टिव वोल्केनो वो जिसके अंदर से कंटिन्यूसली हम लोग क्या देखते हैं, गैस, डस्ट या इस तरह की पायरोक्लास्टिक्स या मैग्मा जो है वो कंटिन्यूसली निकल रहा है। कुछ फ्रीक्वेंसी के बाद जो है ये कंटिन्यूसली आपको इरप्ट होता दिखेगा और ये रिसेंटली भी इरप्ट हुआ होगा। ठीक है कि नहीं? जैसे बहुत सारे हैं, जैसे आप माउंट मुआना लुआ है हवाई में, ठीक है, हर दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के बाद जो है ये इरप्ट होता है, बहुत सारा मैग्मा जो है क्या वो सरफेस के ऊपर आता है। अगर नहीं भी है तो वहां पे क्या होगा, आपको इस तरह की जियोलॉजिक एक्टिविटी दिख रही होगी उस पर्टिकुलर एरिया में, आपको जो है गैसेस निकलती, इस तरह के व्हाइट गैस के प्लूम्स निकलते दिखेंगे, या वहां से जो है कहीं ना कहीं हॉट स्प्रिंग्स निकलती दिखेंगी। दिस शोज कि यहाँ पे क्या है, अभी भी बहुत एक्टिव वोल्केनिज्म हो रहा है। ठीक है कि नहीं? तो इन इन volcanoes को हम लोग क्या बोलते हैं, इन volcanoes को हम एक्टिव volcanoes बोलते हैं, जो कि रिसेंटली फटे भी होते हैं और इनका कंप्लीट पूरा पूरा चांस है फटने का भी। ठीक है, for instance होता है आपका माउंट मोनालुआ, जिसे हवाई में मैं आगे दिखाऊंगा इनकी पिक्चर्स आपको थोड़ा सा। Mount Etna, Mount Vesuvius, Mount Stromboli को बता सकते हैं कहाँ पे? माउंट एटना, विसुवियस, स्ट्रोम्बोली, ये जो है they are very prominent and very like tourist destination है, लोग इन्हें देखने जाते हैं। ठीक है, they are found in Mediterranean Sea, Mediterranean Sea में मिलते हैं आपको, in the islands of Italy, Italy के आइलैंड्स के पास में देखने में मिलते हैं। मैटर ऑफ फैक्ट स्ट्रोम्बोली को हम लोग क्या कहते हैं, लाइट हाउस ऑफ मेडिटरेनियन भी कहते हैं। ठीक है, क्योंकि ये कंटिन्यूसली धधकता रहता है तो रात को चमकता है। तो मेडिटरेनियन में लाइट हाउस से क्या होता है, लाइट हाउस क्या बताता है कि यहाँ पे लैंड है। अगर ने, नेविगेशन की बात करेंगे हम लोग, मरीन नेविगेशन की बात करते हैं, तो देखते हो ना कि जो तट हैं उनके पास में इस तरह के बड़े बड़े लाइट हाउस लगाए होते हैं, जो लाइट सारी तरफ ऐसे घूम रही होती है। ठीक है कि नहीं? तो ये क्या करता है, नेचुरल लाइट हाउस की तरह काम करता है, क्योंकि सारा टाइम जो है क्या हो रहा है, इसके अंदर से इस तरह के मैग्मा के explosion हो रहे होते हैं तो चमकता है रात को। तो ये बताता है कि यहाँ पे जो है लैंड है या यहाँ पे जो है इटली आ गया है। That's why it's called light house of Mediterranean. ठीक है, एनी चीज माउंट कोटापेक्सी है, this is in South America. Saint Helens है अमेरिका में, Pinatubo in Philippines and Barren Islands in India. This is the only active volcano in India. कहाँ पे मिलता है? नॉर्थ अंडमान में मिलता है, just right to North Andaman. This is Barren Island in India. ठीक है, सिर्फ यही एक्टिव वोल्केनो है हमारे पास में। देन सेकंड आता है डॉर्मेंट volcanoes.
डॉर्मेंट वोल्केनो जो है उसमें क्या है, उसमें as in such recent time में कोई इरप्शन नहीं हुआ है, कोई एविडेंस भी नहीं है इरप्शन का, but there are high chances कि ये फ्यूचर में इरप्ट हो सकता है, ठीक है कि नहीं। ये काफी टाइम से इरप्ट नहीं हुआ है, मीन्स uh, काफी टाइम से, जैसे पुरानी हिस्ट्री में बात करें तो मे बी टू हंड्रेड साल, दो सौ साल या फिर सौ सालों से इरप्ट नहीं हुआ यहाँ पे, बट देर आर चांसेस कि यहाँ पे इरप्शन हो सकता है। और इसमें कई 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 बारी रिसेंट एक्टिविटीज भी स्टार्ट हो गई हैं। मीन्स फॉर इंस्टेंस पहले ये वोल्केनो चुपचाप था, कंप्लीटली इरोज इरोड हो रहा था, सम सौ दो सौ साल पहले इरप्ट हुआ होगा, बट रिसेंट टाइम्स में क्या यहाँ पे जो है इस तरह की गैस, इस तरह की जो है गैसेस, ये इनका आउटलेट होना स्टार्ट हो गया, ठीक है नहीं। सो बिकॉज ऑफ दैट, या ये जो है एक ऐसी जगह लाई करता है जो कि टेक्टोनिकली बहुत एक्टिव है। मीन्स मान लो ये जो है क्या, ये कई कॉन्टिनेंट के मार्जिन में लाई कर रहा है, so because of that there is high chance कि यहाँ से इरप्शंस दोबारा हो जाए। सो दैट इज वाई हम लोग इन्हें डॉर्मेंट कहते हैं। डॉर्मेंट है दैट मीन्स इन्होंने अभी रिसेंट हिस्ट्री में इरप्ट नहीं हुआ है, बट देयर आर चांसेस कि ये इरप्ट हो सकता है इन फ्यूचर, ठीक है कि नहीं। एग्जाम्पल जैसे Mount Kilimanjaro, Mount Fujiyama, this is in Japan, ठीक है, and Mount Anak Krakatoa, this is in Indonesia. ये एज इन सच जो है काफी टाइम से डॉर्मेंट थे, दो सौ ढाई सौ साल से डॉर्मेंट पड़े हुए थे, बट रिसेंटली किलीमंजारो में भी एक्टिविटी स्टार्ट हो गई। किलीमंजारो इज इन कीनिया, ठीक है नहीं। So Fujiyama this is in Japan, ये भी पहले डॉर्मेंट था बट अभी जो है इसके अंदर थोड़ी बहुत एक्टिविटीज चल रही हैं। And Mount Krakatoa last time जब ये फटा था इट वाज इन 8883, बताऊंगा आगे अभी इसकी स्टोरी। 1883 में फटा था, बहुत ही जाइगेंटिक explosion था। उसके बाद ये 200 साल बिल्कुल चुप रहा और अभी रिसेंटली 1990s में दोबारा एक्टिव हो गया, ठीक है। तो 200 साल के पीरियड में क्या था, ये डॉर्मेंट पड़ा हुआ था, but there was very much a chance कि यहाँ पे इरप्शंस हो सकती हैं, जो कि अभी हम देख रहे हैं, ठीक है। सो एज इन सच इनकी डेफिनेशन कुछ नहीं है कि डॉर्मेंट है या फिर एक्सटिंक्ट है। इट इज बेसिकली क्या कि ये कितने एक्टिविटी में इनके अंदर थोड़ी बहुत इरप्शन देखी गई। So active volcano very much activity, continuously gas dust यहाँ से निकल रही है या फिर लावा का फ्लो यहाँ से देखने में मिलता है एंड इरप्शन देखने में मिलती है। डॉर्मेंट में रिसेंट टाइम में कभी इरप्शंस नहीं हुई बट फ्यूचर में हो सकती है, ठीक है। थर्ड आता है एक्सटिंक्ट वोल्केनो। एक्सटिंक्ट वोल्केनो वो वोल्केनो जो पहले कभी एक्टिव होते थे बट अब इनमें कोई एक्टिविटी का साइन नहीं है, इनके अंदर जो है कंप्लीटली बस वेदरिंग आपको देखने मिल रही है। जो पहाड़ है पहले बड़ा होता था, टूट के बिखर रहा है, मीन्स वेदरिंग हो रही है इसकी, इरोजन हो रहा है इसका, एंड इसके अंदर एज इन सच कोई एक्टिविटी नहीं, कोई भी टेक्टोनिक एक्टिविटी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही, that is considered as extinct volcano, ठीक है कि नहीं। सो अगेन एग्जाम्पल जैसे कि Narcondam in India, this is what again ये भी जो है आपको दो आइलैंड्स यहाँ पे सेम नॉर्थ अंडमान के साथ में मिलता है, नारकोंडम आइलैंड। यहाँ पे जो है पहले वोल्केनिक एक्टिविटी होती थी सम टेन मिलियन ईयर्स अगो, इस टाइम चल रहा था जब वोल्केनिक एक्टिविटी थी, बट रिसेंट टाइम्स में there is completely no evidence of tectonic activity.
इस करके जो इसको हमने क्या कर दिया, एक्सटिंक्ट वोल्केनो में डाल दिया, ठीक है। मैटर ऑफ फैक्ट जो आपका डेक्कन प्लेट्यू है, जो आपका डेक्कन प्लेट्यू है वो भी जो है क्या बोलते हैं उसको, उसको भी हम लोग क्या कहते हैं, एक्सटिंक्ट वोल्केनो कहते हैं। जो आपका डेक्कन प्लेट्यू वो कैसे बना है, वो फिशर्स के कारण बना है। जो आपका जब इंडिया, मैंने आपको बताया ना इंडिया कहाँ को चला था, किधर चला था, ठीक है, यूरेशिया को मिलने चला था, यूरेशियन, यूरेशियन कॉन्टिनेंट से टकरा रहा था, तो यहाँ पे बीच में बहुत सारी दरारें पड़ी थी, इंडियन लैंडमास में बहुत सारी दरारें पड़ी थी और इन दरारों से बहुत सारा मैग्मा निकला था बाहर, ठीक है। इन्हीं मैग्मा के निकलने के कारण जो है यहाँ पे क्या बने हैं, यहाँ पे डेक्कन प्लेट्यू बने हैं, ठीक है। सो उस टाइम पे इरप्ट हुआ, बट अभी जो है इसकी इरप्शन होने की कोई भी संभावना नहीं है, so because of that dormant volcano, ठीक है कि नहीं, अंडरस्टूड। सो बेसिकली हम लोग इसमें देखते हैं in the basis of periodicity, ये कितने टाइम में फट रहा है या कितने टाइम में फटने की इसकी, इरप्ट होने की इसकी हिस्ट्री रही है, ठीक है कि नहीं। कंपैरेटिवली इस तरह की डेफ या इस तरह की जो डिवीजन है, क्लासिफिकेशन है, ये बहुत ज़्यादा क्लियर पिक्चर आपको नहीं देती। ऑब्वियसली आपको पता चल रहा हो इतनी ज़्यादा क्लियर पिक्चर नहीं देती है। सो क्लियर पिक्चर के लिए हम लोग और तरह की क्लासिफिकेशन भी देखते हैं, जैसे on the basis of the type of explosion, किस तरह का explosion हो रहा है, ठीक है नहीं। अब कुछ इस तरह के volcanoes होते हैं जो फटते हैं तो पता ही नहीं चलता, घर के पीछे वोल्केनो था, फट गया, पता ही नहीं चला, ठीक है। थोड़ी देर बाद जो है थोड़ा गर्मी सी लगने लगी, दरवाजा खुला तो क्या था, वहाँ पे मैग्मा पड़ा हुआ था, ठीक है। ऐसे तो नहीं होते चलो, but again they are very very silent, silent है एंड कोई बहुत बड़ा धमाका नहीं होगा, कोई बहुत बड़ा explosion नहीं होगा, कोई इस तरह की आवाज़ नहीं होगी, कोई गैस या डस्ट या पायरोक्लास्टिक कुछ नहीं निकलेगा। कुछ होंगे जो फटेंगे तो ऐसा होगा कि 3000 किलोमीटर दूर भी उनकी आवाज़ सुनाई देगी, समझ रहे हो। और जब फटेंगे तो क्या बहुत सारा गैस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक इतना ज़्यादा उछालेंगे, इवन अप टू अस्सी अस्सी किलोमीटर ऊपर एटमॉस्फेयर में इतना डस्ट उछाल देते हैं, ठीक है। सो बेसिस ऑन explosion किस तरह से पर्टिकुलर वोल्केनो फट रहा है उसके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग volcanoes को छह टाइप्स में बांटते हैं। अब एक एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, ये this is the food for thought कि आपको ये volcanoes कैसे याद करने हैं। अ, जो volcanoes आपके जनरली चुपचाप फटते हैं या फिर जो जिनका मैग्मा जो है वो बहुत ज़्यादा इजी फ्लोइंग होता है, वो ज़्यादा जोर से नहीं फटेंगे, ठीक है नहीं। मीन्स ये सारा जो है explosion किस तरह का होगा ये डिपेंड करता है किस तरह का मैग्मा निकल रहा है, ठीक है कि नहीं। और ये किस पे डिपेंड करे, मैग्मा की प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, इसके अंदर कितना ज्यादा सिलिका है, ठीक है कि नहीं। अगर ये जो magma, magma is like this molten rock inside the earth is called as magma, जब ये ऊपर आ जाता है सरफेस में तो it is called as lava, ठीक है। सो मैग्मा और lava, whatever you want to say. Earth के नीचे से हम मैग्मा बोलते हैं, सरफेस के नीचे जब ऊपर आए तो हम क्या बोलते हैं, लावा बोलते हैं, ठीक है। नाउ अगर ये मैग्मा में सिलिका कम है, सिलिका अगर ये कम है तो ये इजी फ्लोइंग होगा, इसकी जो विस्कोसिटी है कम होगी, इजी फ्लो। और इसके अंदर अगर गैसेस नहीं है ज्यादा, गैसेस या डस्ट नहीं है ज्यादा, तो क्या होगा, बहुत चुपचाप फटेगा और ये जो मैग्मा है बहुत पानी की तरह फैल जाएगा। तो कंपैरेटिवली क्या होते हैं, चुपचाप टाइप के वोल्केनोज होते हैं, ठीक है। दूसरे होते हैं रोरिंग वाले या बहुत ज्यादा जो है लाउड साउंड वाले, इसमें क्या होगा, बहुत ज्यादा सिलिका कंटेंट होगा, ठीक है। बहुत ज्यादा सिलिका कंटेंट होने से क्या होगा, बहुत ज्यादा विस्कस होंगे, बहुत ज्यादा विस्कस होंगे तो क्या होगा, जब भी ऊपर पहुंचेंगे तो बहुत प्रेशर में पहुंचेंगे और इसके अंदर गैस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक, इस तरह की मिट्टी, सारी चीजें होंगी, सिलिका है क्योंकि जब ये फटेंगे तो बहुत जोर से फटते हैं, ठीक है। और विस्कस होते हैं, विस्कस होने से क्या है, बहुत दूर तक नहीं फैल के जाएंगे, पास ही में फैल के जम जाएंगे एंड इससे ये बहुत स्टीप माउंटेन्स बनाते हैं। दूसरे वाले जो है क्या होंगे, बहुत ही ज्यादा जो है जेंटल स्लोपी टाइप माउंटेन्स बनाएंगे, इस तरह के शील्ड टाइप बना देंगे बस, ठीक है। तो इन बेसिस पे, ये आपको मैंने जैसे फूड फॉर थॉट दिया, इन बेसिस पे हम लोग छह टाइप के वोल्केनोस को एक्सप्लेन करते हैं। पहला होता है फिजर टाइप का वोल्केनो, ठीक है, फिजर टाइप का volcano. Second is shield type का वोल्केनो, ये एक टाइप है, चुपचाप वाले, साइलेंट किलर्स, ठीक है ना। वो एस्पिरेंट जो चुपचाप रहते हैं, दूसरों को देख रहे होते हैं ये क्या तैयारी कर रहा है, पर अपनी ही बताएंगे कभी, ठीक है। ये वो वाले हैं, बिल्कुल चुप, बताएंगे नहीं कौन सी बुक्स पढ़ रहे हैं, कौन से नोट्स फॉलो कर रहे हैं, पर दूसरों की खबर पूरी रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आते हैं जो बहुत जोर से बजते हैं। आज जो है एक गलती से छोटा सा अखबार का छोटा सा आर्टिकल पढ़ लिया, सबको बताएंगे कि आर्टिकल पढ़ के आया हूँ, मुझसे पूछो, ठीक है कि नहीं। सो ये एस्पिरेंट भी यही दो टाइप के होते हैं। Then they are what, they are composite volcanoes या वोल्केनिक डोम्स या कैल्डरा, ये सबसे लाउड होते हैं, कैल्डरा सबसे लाउड है, ठीक है। ये पढ़ेंगे भी नहीं, बस मतलब वो अमीश देवगन की डिबेट देख के आगे उसमें भी दे कैन डिबेट, ठीक है। देन फाइनली सिंडर कोन, ये चार जो हैं यहाँ पे क्या हैं, they are your explosive type of volcano जो बहुत आवाज करते हैं एंड बहुत ज्यादा गैस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक्स फेंकेंगे, कंपैरेटिवली चुपचाप टाइप वोल्केनो, ठीक है कि नहीं। चलो, सो ये दो छह टाइप की हम लोग बात करते हैं, साथ साथ में एग्जांपल्स देता रहूंगा क्या चीजें हैं क्या नहीं है। हम लोग सबसे पहले बात करते हैं फिजर टाइप के वोल्केनोस की। ना फिजर टाइप का वोल्केनो, नाम ही अपने आप में बता रहा है क्या होगा, फिजर। फिजर का मतलब क्या, जमीन में दरार पड़ गई, दरार का मतलब होता है ना फिजर, फिजर का मतलब ही होता है दरार, ठीक है। सो दरार पड़ी और दरार पड़ने से क्या हुआ, अंदर से क्या हुआ, इस तरह का मैग्मा बाहर आ गया, ठीक है कि नहीं। सो दरार पड़ी, मैग्मा बाहर आ गया, इस टाइप की वोल्केनिक एक्टिविटी को हम लोग क्या कहते हैं, फिजर टाइप के वोल्केनोज कहते हैं। फिजर टाइप के वोल्केनो में क्या होगा, सिंस ये ऐसे दरार पड़ी, दरार कब पड़ेगी जब इसमें क्या होगा, कौन सी फोर्स होगी, टेंशनल फोर्स होगी, है ना। दो प्लेट्स इधर को गई, नीचे से क्या हुआ, मैग्मा बाहर आ गया और आज साइड में आके जो है डिपॉजिट होने लग गया, ठीक है ना। ये, ये एक दो वो, वो है, दूर जा रही हैं, यहाँ से आया और मैग्मा डिपॉजिट हो गया। सीधा एस्थेनोस्फीयर से मैग्मा आ रहा है तो इसके अंदर कोई सिलिका का कंटेमिनेशन नहीं है, कोई सिलिका नहीं है। मोस्टली ये जो नीचे आपको रॉक्स मिलते हैं they are very dense rocks, generally they are basaltic in nature, ठीक है ना। ये अभी हम आगे रॉक स्ट्रक्चर करेंगे। जो भी आपकी ये रॉक्स होती हैं जो मैग्मा से बनती हैं, they are called as igneous rocks, magma से बनती हैं रॉक्स। और दो मेन टाइप की होती हैं, एक होती है बसॉल्ट, एक होती है ग्रेनाइट। बसॉल्ट जो है सिलिका कंटेंट बहुत कम होता है, ग्रेनाइट में बहुत ज्यादा होता है। सिंस ऐसे निकल रही है नीचे से ऊपर आ रही हैं, इसमें आपको बेसॉल्ट का कंटेंट बहुत ज्यादा मिलेगा, ठीक है ना। Very less silica, so generally ये जो मैग्मा होता है बसॉल्टिक मैग्मा होता है। लगा पता ये वाला सिस्टम बसॉल्टिक मैग्मा क्यों है? बिकॉज सिलिका कंटेंट बहुत कम है। Basaltic magma very low silica content, and इस तरह से ये दरारें बहुत लंबी हो जाती है, ये दो मीटर से दस मीटर से लेके हजारों किलोमीटर जितनी लंबी हो सकती है। सो गैस बहुत ज्यादा इसमें नहीं होती। सो इवेंचुअली आएंगे ऊपर और पानी का, जैसे पानी में टंकी में पानी फ्लो करता ना, ओवरफ्लो करता आएंगे और इस तरह से पानी फैलना स्टार्ट हो जाएगा। सिंस बसॉल्ट की बनी हुई है, they are not viscous also, तो आएंगे और बहुत दूर तक फैलेंगे, बिल्कुल नदियों की तरह। जो लावा है वो नदियों की तरह चलता है यहाँ पे, ठीक है। एंड वेरी चुपचाप, बहुत चुपचाप जो है, बहुत ही साइलेंटली ये इरप्शंस होते हैं। आपको बहुत ज़्यादा इसके अंदर एक्सप्लोजन्स देखने को नहीं मिलते, इरप्शंस बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव एक्टिविटी देखने को मिलती है। कहाँ पे मिलेगा आपको ये? डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री में देखने को मिलेगा। डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री में क्यों देखने को मिलेगा? ऑब्वियसली बिकॉज ऑफ डाइवर्जेंस। क्या हुआ यहाँ पे आके, क्या हुई, इस तरह के मैग्मा का फ्लो हो गया। लगा पता? They are form soft basaltic slopes. अब इस तरह की दरार पड़ी, देखो यहाँ पे इस तरह की दरार पड़ी, यहाँ से मैग्मा आया, इवेंचुअली क्या होगा, ये मैग्मा बहुत स्लोली कूल हो रहा है, तो आपको इस तरह की वेरी जेंटल स्लोप्ड माउंटेन्स, या माउंटेन्स नहीं कह सकते, वेरी जेंटल स्लोप्स हिल्स बनती दिखती हैं। जो लावा आपकी जो हिल्स होती हैं, मैग्मा हिल्स होती हैं, they are very very gentle इस तरह की, ठीक है कि नहीं। जनरली जैसे एग्जांपल है मिड अटलांटिक जो ओशन है, वहां पे जो आपकी इस तरह की इरप्शंस हो रही हैं, वहां पे इस तरह की स्लोप्स बनती हैं, ठीक है। फिजर टाइप का वोल्केनो है, या फिर वोल्केनोज ऑफ आइसलैंड। अगर आप मैप लेके आओगे तो आप देखोगे जो आपकी मिड अटलांटिक रिज सिस्टम है वो ऊपर तक जा रही है, नॉर्थ में वो आइसलैंड के पास से गुजर रही है, और आइसलैंड में जो भी वोल्केनोज बन रहे हैं वो कौन से हैं? फिजर टाइप के वोल्केनो है। दरार हो रही है, मैग्मा ऊपर आ रहा है और ठंडा हो रहा है। अंडरस्टूड? इवन जो मैंने आपको इंडियन पेनिनसुला वाला फंडा बताया, ठीक है ना, अभी बताया ना इंडियन जो पेनिनसुला आपका डेक्कन पेनिनसुला जिसे हम कहते हैं, वो कैसे बना है? इट इज प्रिसाइसली इसी तरह से बना। It is because of the fissure type का वोल्केनो। मैंने आपको बताया था अभी कितने, कितने टाइम पहले, अराउंड टेन मिलियन ईयर्स पहले, जब इंडिया सेवेंटी मिलियन ईयर्स पहले चला था इंडिया, तो जब इस तरह से चला हुआ था, जब ये टकरा रहे थे, तो ये इस तरह क्या हुआ, दरारें पड़ी थी बहुत सारी, इन दरारों से इस तरह के मैग्मा इरप्ट हुआ है।
ठीक है कि नहीं? कौन सा है? फिजर टाइप का वोल्केनो। ये देखो आप सिंपली इस तरह से देख सकते हो फिजर टाइप के वोल्केनो को। वेरी जेंटल स्लोप, बहुत इजीली जेंटल स्लोपिंग है, बहुत ज्यादा स्टीप कॉनिकल हिल्स नहीं बनी हुई, बहुत जेंटल स्लोप्स हैं आपकी। इस तरह की दरारें पड़ती है, दरार से इस तरह से मैग्मा आता है एंड इवेंचुअली इस तरह से लीनियरली फैल के जम जाता है, या हार्ड हो जाता है, नॉट जम जाता है बट हार्ड हो जाता है। ठीक है कि नहीं? दिस इज फिजर टाइप के volcano. Example of this volcano is Holuhraun volcano in Iceland. ठीक है, इस तरह के Iceland is known for its volcanoes only. ये देखो इस तरह के वोल्केनोज हैं एंड यहाँ पे बिल्कुल जैसे, अ, पानी की तरह बहता है वोल्केनो। ठीक है कि नहीं? वाटर की तरह, बिल्कुल ऐसे वाटर की तरह फ्लो कर रहा होता है volcano. Understood? Example is Iceland. Then उसके बाद हम लोग सेकंड टाइप के वोल्केनो में आते हैं, that is shield type of volcano. First कौन सा बताया मैंने? Fissure type. Second is shield type volcano, exactly similar to fissure type volcano, exactly similar, basaltic nature, low on silica, but only thing is it is high on gas. ठीक है, हाई ऑन गैस होने से क्या होगा, जब ये मैग्मा ऊपर आता है तो गैस नीचे से गैस पुश कर रही है, गैस पुश करेगी तो क्या होगा, मैग्मा इस तरह से फूटता है। ठीक है ना, जैसे वाटर बॉयल करते हैं तो क्या होता है, नीचे से आते हैं ना gas, because of gas it makes इस तरह के फाउंटेन्स बनाता है। सिमिलरली आपको यहाँ पे लावा के माउंट फाउंटेन्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि नीचे से गैस ही बहुत सारी आ रही होती है, तो गैस आती है तो क्या करती है, वो लावा को इस तरह से फाउंटेन्स में उछाल देती है। ठीक है कि नहीं। इसके अलावा जो लावा का, अ, टाइप होता है वो सिमिलर होता है, बसॉल्टिक लावा होता है आपका, and very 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 less viscosity, बहुत ही कम विस्कोसिटी होती है, एकदम पानी की तरह फ्लो करता है, बहुत ज्यादा विस्कस नहीं होता है। विस्कस समझते हो ना, हनी जैसे विस्कस होता है, पानी कम विस्कस होता है, तो very less viscosity. And generally आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, हॉट स्पॉट्स में या डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज में देखने को मिलता है। अब आपको डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज तो पता है, हॉट स्पॉट्स नहीं पता आपको, आई गेस पता है आपको हॉट स्पॉट्स। जैसे मैंने आपको इन प्लेट सेस्मिसिटी बताई थी, किसी प्लेट के बीच में कई कई बारी क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया दरारें पड़ जाती हैं, वहाँ से क्रस्ट जो है वो वीक होता है, है ना, वो जैसे कोई भी आप लैंडमास बना लीजिए, कोई प्लेट है, यहाँ से दरार पड़ गई, ये क्रस्ट वीक था, यहाँ पे दरार पड़ गई और ये नीचे चला गया लैंड, तो इससे अर्थक्वेक आ सकते हैं। सिमिलरली कई बारी क्या होता है, इन दरारों से मैग्मा बाहर आ जाता है और ये क्या होता है, this leads to in plate volcanism, या जिसे हम हॉटस्पॉट्स कहते हैं। हॉटस्पॉट्स क्या है, ये आपके प्लेट के बीचों बीच कहीं पे वोल्केनोज देखने को मिल जाएंगे। हमारी प्लेट टेक्टोनिक्स की थ्योरी क्या बोल रही थी कि आपको मार्जिन्स में देखने को मिलेंगे, जहाँ पे डाइवर्जेंस हो रहा है, यहाँ पे कन्वर्जेंस हो रहा है। बट कई कई बार ये कन्वर्जेंस होते हुए भी क्या होता है, जब ये टकराते हैं यहाँ पे दरारें पड़ जाती, इस पर्टिकुलर एरियाज में दरारें पड़ गई, इन दरारों से भी मैग्मा बाहर आ जाता है, तो this is called as hot spots. ठीक है, जैसे येलो स्टोन नेशनल पार्क है, दिस इज अ हॉट स्पॉट। ठीक है, जैसे माउंट कैमरून है आर्मपिट ऑफ अफ्रीका में, it is also an hot spot.
ठीक है कि नहीं? Understood. So and Hawaii, Hawaii is also plate. Hawaii अगर आपने देखा है किसी ने, अगर आप कोई लेके आए हो साथ साथ में मैप भी निकाल के रखो, सो विल फाइंड ये पैसिफिक प्लेट है, पैसिफिक प्लेट के बीचों बीच आपको हवाई आइलैंड देखने को मिलते हैं, बिल्कुल बीचों बीच। ये बीचों बीच कहाँ से आ गए? It is because of volcanic hotspot. यहाँ पे आपको हॉटस्पॉट है, ठीक है कि नहीं, बिल्कुल बीचों बीच आपको देखने को मिलेगा। So example in shield volcanoes का क्या है, ये शील्ड वोल्केनो क्यों कहते हैं? बिकॉज ये इस तरह के बहुत ही ज्यादा, अ, जेंटल सी स्लो बनाते हैं and it looks like a shield, इस तरह की शील्ड्स की तरह दिखता है, that is it's called as shield volcano, ठीक है ना। अगर आप वो अपना एटलस खोल रहे हो तो वही अपना टेक्टोनिक वाला पेज खोलोगे, उसमें आपको पता चल जाएगा हवाई का। ये जो है देखो इस तरह से आपको एनाटॉमी देखने को मिलेगी शील्ड वोल्केनोज की। इस तरह देखो शील्ड टाइप के आपको यहाँ पे वोल्केनिक इरप्शन या वोल्केनो उसका जो माउंटेन है वो इस तरह से बनता दिखेगा, ठीक है। एक सिंगल एरिया से वेंट से निकलता है वोल्केनो, अ, लावा निकलता है, आता है, विद कूल डाउन हो जाता है और इस तरह की कंसेंट्रिक लेयर्स बन जाती है, ठीक है कि नहीं। वहाँ पे क्या हो रहा था, फिशर्स, यहाँ पे क्या है, सिंपल जो है हॉटस्पॉट के अंदर आपको इस तरह के वोल्केनो देखने को मिलते हैं एंड लावा बॉम्ब्स फूटते हैं। सो इस तरह के आपको फाउंटेन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे देखो ये माउंट मोना लुआ है, देखो माउंट मोना लुआ, देखो वो मिल रहा है आपको इस तरह के फाउंटेन देखने को, इस तरह का फाउंटेन टाइप इरप्शन आपको देखने को मिलेगा। एंड इस तरह से आपको क्या, इस तरह से देखो ये इतना ज़्यादा, अ, ये इतना लेस विस्कोसिटी है कि आपको यहाँ पे देखो रिवर टाइप फ्लो देखने को मिलता है, ठीक है कि नहीं। This is Kilauea, Mount Kilauea, again it's a shield volcano, कहाँ पे, it is again in Hawaii. तो आपको इस तरह से जो है सारी जगह आपको ये इस तरह से इरप्शन देखने को मिल रहा होगा, ठीक है कि नहीं। Then there is, this is Galapagos, Galapagos islands हैं, वही उसी के पास में है गैलापागोस आइलैंड्स, उसका सबसे एक्टिव वोल्केनो है कॉल्ड एज सिरे नेग्रा। सेम देखो आपको इस तरह से यहाँ पे आपको ये लावा फाउंटेन्स देखने को मिल रहे हैं एंड इसमें जो है आपको ये इस तरह के लावा फ्लो देखने को मिल रहा है लाइक अ रिवर, ठीक है कि नहीं, लगा पता। That is basically what this is, shield volcanoes या शील्ड वोल्केनिज्म, लगा पता। No sound at all, no huge explosion, no big rocky structure, lava flows like water only, बहुत ही ज्यादा सिंपल फ्लो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अंडरस्टूड? चलो, that is Kilauea shield volcano या गैलापागोस। देन आते हैं हम लोग वोल्केनिक डोम। दो हो गए मेन अपने, दो मेन कौन से थे? They were silent type of volcanoes, जिसमें जो है वाटर लाइक फ्लो हो रहा है आपके मैग्मा का। फिर आते हैं आपके एक्सप्लोसिव टाइप ऑफ वोल्केनोज, जो जब एक्सप्लोड करते हैं या जब इरप्ट होते हैं तो क्या होता है, ह्यूज एक्सप्लोजन्स करते हैं। पहला आता है आपका वोल्केनिक डोम।
वोल्केनिक डोम में जो है अगेन मैग्मा होगा, वो कंपैरेटिवली विस्कस होता है। विस्कस क्यों होगा? Because of high silica content. Silica content comparatively क्या है? हाई है, ठीक है। And they generally occur at subduction zone. Subduction zone means आपको जनरली जो है उन जगहों में मिलेगा जहां पे प्लेट जो है वो क्या कर रही है, वो एक प्लेट जो है सबडक्ट हो रही है दूसरी प्लेट के अंदर। जब इस तरह का काम होता है क्या होता है, ये वाले जो एरियाज हैं रॉक मेल्ट कर जाता है, ये दरारें पड़ती हैं यहाँ पे, तो इन दरारों से ये मैग्मा ऊपर पहुंचता है। और जब इस देखो ये मैग्मा जब यहाँ से यहाँ ऊपर जाएगा तो क्या होगा, बहुत सारा सिलिका कंटेंट उठाएगा। सिलिका कंटेंट मिक्स हो गया मैग्मा में, it becomes very very viscous. Eventually जब यहाँ पे एक्सप्लोड करता है तो क्या करेगा, बहुत ज़्यादा ये सिलिका कंटेंट, इस तरह गैस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक्स, बहुत सारी चीज़ें साथ में उछालता है, ठीक है कि नहीं। Typical easy phenomena. Explosions generally with pyroclastic flow. Pyroclastic means वो इस तरह के जो मोल्टन रॉक्स हैं वो फ्लो करती हैं लिटरली, ठीक है, बड़े बड़े जो आप कह सकते हो अंगारे वो फ्लो करते हैं। एग्जाम्पल जैसे ring of fire, all along जो आप पैसिफिक में रिंग ऑफ फायर जो हमने बना रखा है, रिंग ऑफ फायर वाला एरिया, उन सब में आपको इस तरह के वोल्केनिक डोम्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल देखो इस तरह का आपको वोल्केनिक डोम देखने को मिलेगा, बड़ा सा डोम शेप स्ट्रक्चर, देखो इस तरह का डोम शेप स्ट्रक्चर बना हुआ है यहाँ पे, क्रेटर के पास में इस तरह का डोम शेप स्ट्रक्चर बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? बिकॉज ऑफ द इरप्शन, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, सबसे इजी और सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा नोवोरुप्टा इन अलास्का। अलास्का में ये इट इज एंकरेज है, एंकरेज सी है, इसके पास में आपको देखने में मिलता है। दिस इज टिपिकली ये पहले क्रेटर है, ये इतना बड़ा क्रेटर होगा, यहाँ पे जो क्या रह गया, वोल्केनिक डोम है, ठीक है जी, understood. Volcanic dome, this is again Lassen Peak in California, Atwell Peak British Columbia, eastern side, sorry आपका वेस्टर्न साइड ऑफ कनाडा, वहां पे आपको सारे जो है इस तरह के डोम्स देखने को मिलेंगे, ठीक है कि नहीं। ओनली फीचर जो बाकी तीन में अभी आपको बताने लगा, composite, caldera and cinder cone से, ये जो है डिफरेंट क्यों है, बिकॉज इसमें इस तरह का डोम शेप स्ट्रक्चर बनता है, अंडरस्टूड। फिर उसके बाद आता है आपका कंपोजिट वोल्केनो। कंपोजिट वोल्केनो जो है ये एक ब्रॉडर टर्म है जनरली, कंपोजिट वोल्केनो से ही मतलब this is an umbrella term, इसी से हम लोग डोम शेप वोल्केनोज की बात कर सकते हैं, सिंडर कोन वोल्केनोज की बात कर सकते हैं, कैल्ड्रा की बात कर सकते हैं। ये सारे जो है they are part of composite volcano zone, ठीक है ना। जैसे वहां पे हम लोग कह सकते हैं शील्ड वोल्केनोज, उसी के अंदर फिशर वोल्केनो आ जाता है। सिमिलरली हम यहाँ पे बोल सकते हैं कंपोजिट वोल्केनोज। अगर कंपोजिट वोल्केनोज में क्या हो रहा है, इस तरह के कंपोजिट वोल्केनो के क्रेटर में इस तरह के डोम्स बन रहे हैं तो हम इन्हें डोम शेप वोल्केनो बोल देते हैं, ठीक है जी। अगर इनमें कुछ और चीजें होती है तो हम इन्हें बाकी चीजें बोलते ही बताऊंगा।
Understood? Composite volcano जो है they are what? They are also called as stratovolcano. Stratovolcano because they reach way above. 10-10 kilometre बड़ी जो है यहाँ पे, दस, दस, दस में ज़्यादा बोल गया, मीन 6-6 किलोमीटर बड़ी जितनी जो है यहाँ पे क्या हो सकती है, अ, पर्वत श्रृंखलाएं हो सकती है, पर्वत बन सकता है। जो वोल्केनिक माउंटेन बनता है, this is the volcanic mountain, it is, it reaches very very big heights. इतना ऐसे लगता है आपको, देखो यहाँ पे इस तरह के माउंटेन वो बादल बादल टाइप दिखेंगे आपको। So it reaches very very big heights. बहुत ही ज़्यादा स्टीप होगा, बहुत ही ज़्यादा स्टीप होगा and very very conical in shape. Conical होगा, स्टीप होगा and that is why it is called as the stratovolcanoes. अब ये वोल्केनो क्या है, they will be very very high on silica and gas. बहुत ज़्यादा सिलिका होता है इनके अंदर, बहुत ज़्यादा गैसेस होती हैं and they are very very explosive. बहुत ज़्यादा डस्ट, पायरोक्लास्टिक इस तरह की चीज़ें स्प्यू करती है एंड जब फटता है तो बहुत जोर की आवाज़ करता है। Eruptions are very very explosive in nature, ठीक है कि नहीं। जनरली जो एग्जांपल जैसे पिनाटुबो, देयर इज, देखो आप इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो वोल्केनिक इरप्शंस यहाँ पे होती हुई जब भी होती है, इस तरह का गैसेस, बहुत सारी गैसेस निकलती हैं, स्मोक, गैस, पायरोक्लास्टिक मटेरियल है, देखो इस तरह का मोल्टन रॉक्स निकल रहा है ना इस तरह से, ये मोल्टन रॉक लाइक स्ट्रक्चर निकलता दिख रहा है आपको, दिस इज पायरोक्लास्टिक्स। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। और ये जो वोल्केनो है it is very very big in height, काफ़ी ऊपर जो है इसका हाइट निकल जाता है। अंडरस्टूड? देखो जैसे ये इरप्शन है माउंट पिनाटुबो का, पिनाटुबो कहाँ पे है? It is in Philippines. Philippines का 1991 का इरप्शन है, बहुत लोग मरे थे इसके अंदर। सो अगेन इरप्शन होता है, you can see even cloud से ऊपर आपको जो है इसका गैस का जो मशरूम क्लाउड है वो ऊपर जा रहा है। जो मशरूम क्लाउड है गैसेस का, it is reaching way above, बहुत ऊपर जा रहा है, maybe even this is like 20 kilometres above the ground, ठीक है कि नहीं। Huge eruptions reaching to great heights, बहुत ऊंची हाइट तक पहुंच जाता है इरप्शन। गैसेस, डस्ट जो पायरोक्लास्टिक बहुत ऊपर तक उछलते हैं और बहुत ज्यादा आवाज करता है, ठीक है। Then this is Mount Merapi, इसमें मैंने explosion होते नहीं दिखाया हुआ आपको, ये जस्ट मैंने आपको दिखाया कि कितना स्टीप ये माउंटेन है, कितना ऊंचा राइज कर रहा है, ठीक है। This is Mount Merapi in Indonesia. सारे जो है रिंग ऑफ फायर के आसपास में लगे हुए हैं। देखो जरा वो मैप में आपको रिंग ऑफ फायर दिखेगा, dotted all along the Pacific plate, Pacific plate के सारे डॉट कर रहा है वो, this is ring of fire, ठीक है कि नहीं। This is Mount Saint Helens, this is where, this is in America, North America, Mount Saint Helens. ये देखो अगेन आपको बहुत ऊंची पीक दिख रही है, इतनी कि यहाँ पे आपको बर्फ भी देखने को मिलेगी, वेरी हाई पीक। ये इसका ऊपर का व्यू है, एरियल व्यू आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रेटर का, एंड इसका इरप्शन होता देख सकते हो, ह्यूज इरप्शन एंड बहुत ज्यादा गैस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक इस तरह की चीजें यहाँ पे निकलती हैं।
लगा पता? Mount Saint Helens, they are what, they are part of composite volcanoes. बहुत ऊंची, बहुत स्टीप होंगे एंड बहुत ज्यादा बड़े एक्सप्लोजन होंगे। All along Pacific ring of fire वाले में आपको देखने को मिलेंगे, स्पेशली वहां पे जहां पे कन्वर्जेंस हो रहा है। डाइवर्जेंस में आपको नहीं देखने को मिलेंगे, क्यों? Because divergence generally basaltic type का मैग्मा निकलता है। कन्वर्जेंस में क्या होगा आपको, आपको सिलिका मिक्स्ड मैग्मा दिखेगा, which is that is why it is like more viscous and इस तरह की स्टीप माउंटेन बनाता है। स्टीप माउंटेन्स क्यों बनाता हुआ है? स्टीप माउंटेन्स क्यों बनाता है? It is because magma viscous है। मैग्मा जब निकलता है तो फ्लो नहीं करता ज्यादा दूर तक, बहुत स्लो फ्लो करेगा और क्या करेगा, पहले ही सॉलिड बन जाएगा या सॉलिडिफाई हो जाएगा। सॉलिडिफाई होने से क्या होगा, कंटिन्यूसली यहाँ पे लेयर जमती रहेंगी एंड ये जो है क्या होगा, बड़ा होता रहेगा माउंटेन। लगा पता? इसको नहीं पता चलेगा तो प्लीज बता देना, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। कंपोजिट वॉल्केनो की एक दूसरी टाइप होती है जिसे कॉल्ड है सिंडर कोन। सारे कंपोजिट वॉल्केनो के ही, अ, इसके वो होते हैं, फीचर्स होते हैं। ओनली चीज is it is very very high on gas and pyroclastics. ठीक है, सिलिका कंटेंट कंपैरेटिवली कम होगा, कंपोजिट में बहुत ज्यादा था सिलिका कंटेंट, इसमें सिलिका कंटेंट कंपैरेटिवली कम होता है बट गैस एंड पायरोक्लास्टिक्स बहुत ज्यादा होता है। सो, जब ये वोल्केनो फटता है तो क्या होता है, इस तरह की गैस बहुत सारी निकलती है एंड इस तरह से ऐसा लगता है जैसे, अ, जैसे पानी, अगर आप बिल्कुल पतीले में पानी भर दिया एंड फिर उसको हम लोग उबालते हैं तो ऐसे फफक फफक के बाहर नहीं निकलता, सेम इस तरह की आपको ये इरप्शन देता है। बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव इरप्शन नहीं होगी, बट जब ये फटेगा तो क्या होगा, इस तरह के बहुत सारे मैग्मा या इस तरह के पायरोक्लास्टिक ऐसे उछालेगा, स्प्यू करेगा एंड इस तरह का बड़ा जैसे कंपोजिट वोल्केनो फटता है उस तरह से नहीं फटता। ठीक है कि नहीं। Low on silica comparatively but high on gas, high on pyroclastics. एक ही लावा वेंट से निकलेगा, एक ही वेंट से निकलेगा एंड इसी तरह से यहाँ पे इरप्शंस होती रहेंगी, एक ही वेंट से निकलता है। But again steep conical hills बनाता है, क्यों? बिकॉज, uh, जो मैग्मा है कंपैरेटिवली विस्कस है। ठीक है, एग्जाम्पल जैसे कि आपको मैक्सिको, इटली, और सॉरी मैक्सिको में आपको, uh, पैराशूटिन है, पैराशूटिन इन मैक्सिको या इटली स्ट्रॉम्बली, और सॉरी इटली के अंदर जो है आपका स्ट्रॉम्बली हो गया, अ, माउंट एटना हो गया, विसुवियस हो गया, सारे इटली में। ठीक है कि नहीं। ये देखो इस तरह से एश एंड सिंडर कोन, इसको सिंडर कोन बोलते हैं। सिंडर कोन, कोन का मतलब समझ रहे हो, सिंडर, सिंडर का मतलब क्या होता है? सिंडर का मतलब हिंदी में क्या कहते हैं सिंडर को? अंगारे। सिंडर का मतलब होता है अंगारे। तो बहुत सारी गैस बहुत ज्यादा तो क्या होगा, बहुत सारी ऐश निकलेगी एंड सिंडर्स, बहुत सारे जो है इस तरह के अंगारे फूटते हैं।
ठीक है कि नहीं? So that's what called as ash and cinder cone. इस तरह का आपको जो है सिंगल वेंट से निकलता हुआ वोल्केनो दिखेगा। एग्जाम्पल देखो जैसे पैराशूटिन इन मेक्सिको, ये आपका एग्जाम्पल है, ठीक है कि नहीं? This is Mount Stromboli of Italy, also called as the lighthouse of Mediterranean. रात को जो है फटता हुआ दिखता है तो नेविगेटर्स को पता चल रहा होता है। अब तो हमें जरूरत नहीं पड़ती, बट पुराने टाइम पे जब हमारे पास ऐसे एडवांस नेविगेशनल सिस्टम्स नहीं थे तो हमें पता चलता रहता कि वो देखो माउंट जो स्ट्रॉम्बली फट रहा है या स्ट्रॉम्बली से लाइट आ रही है, इसका मतलब क्या है कि वो इटली पहुंच गए हम लोग। लोग इटली क्यों पहुंचना चाहते थे पहले, बता सकते हैं? क्योंकि वहीं पे सारा ट्रेड कंसंट्रेटेड था, जितना भी ईस्ट और वेस्ट का ट्रेड था उसका सेंटर पॉइंट कौन था? इटली था, ठीक है। रेनेसां पीरियड में हम लोग पढ़ते हैं इसको, कोई नहीं पढ़ाएंगे बाद। ये देखो आपको रात को इस तरह से पढ़ दिखेगा धधकता हुआ। सो दिस इज टिपिकली आप यहाँ पे देख सकते हो जो मैंने आपको बात बताई सिंडर कोन, देखो इस तरह के सिंडर्स निकल रहे हैं इसके अंदर से, निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे? ठीक है, इस तरह के सिंडर्स निकलते हुए आपको दिखते हैं। एंड गैस में बहुत ज्यादा तो बहुत ज्यादा इस तरह के बार बार से जो है इस तरह के explosions आपको देखते देख, देखने को दिखते हैं, बट नथिंग एज कंपेयर टू जो आपको कंपोजिट volcanoes में लगा पता। This is ash and cinder cone type of volcano, again sub part of what? Composite volcano only. फिर आता है आपका caldera. Caldera is nothing but composite volcano जो कि बहुत ही ज्यादा जोर से फटता है, ठीक है कि नहीं? ये इतनी ज्यादा जोर से इरप्ट होता है, इतनी ज्यादा जोर से फटता है कि ये जो माउंटेन है ये उसी को उड़ा देता है सारा। इवेंचुअली जब ये इरप्ट होता है तो सिर्फ ऊपर से इरप्ट नहीं होगा, इतना ज्यादा इसके अंदर प्रेशर होता है, इतना ज्यादा बड़ा इरप्शन होता है कि ये पूरी पूरी माउंटेन उड़ा देगा। जो सारा जो इसका जो मैग्मा का चेम्बर है, ये चेम्बर होता है ना, ये मैग्मा का चेम्बर है जहां से मैग्मा ऊपर आ रहा है, ये सारा चेम्बर कोलैप्स कर जाता है, पूरी की पूरी माउंटेन को ही उड़ा देगा, या पूरी पूरी जो है जो वोल्केनो वोल्केनिक स्ट्रक्चर है वो सारा जो है खत्म कर देता है, ठीक है कि नहीं? This is why happen, this happens because it is very high on silica, very high on silica, very high on gas. They are found in subduction zone only, very high on pyroclastics also. जब ये फटता है तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी रोड से फटेगा, बहुत ही ज़्यादा गैस डस्ट पायरोक्लास्टिक्स इरप्ट करेगा, और जब फटेगा तो पूरा चेम्बर जो है वो कोलैप्स कर देगा। इस तरह से वोल्केनो है, ये चेम्बर है, यहाँ पे मैग्मा है और ये इरप्शन हो रहा है। जब ये सारा चेम्बर होगा तो ये सारा कोलैप्स कर जाएगा। मीन्स वहाँ पे पहले माउंटेन होगी, अब वहाँ पे कुछ नहीं दिखने को मिलेगा आपको। इसके बेस्ट एग्जांपल्स है माउंट क्राकाटोआ या अनक क्राकाटोआ भी जिसे हम कहते हैं इंडोनेशिया में, या Mount Santorini, this is in Greece. Subduction zone, दोनों ही सबडक्शन जोन में। देखो इस तरह से पहले इस तरह की बड़ी माउंटेन होगी, जब इरप्ट हुआ तो सारा चेम्बर जो है कोलैप्स कर गया।
ठीक है जी, इमेजिन करना ये बड़ा डिफिकल्ट है, कितना बड़ा explosion है, बताता हूँ आपको एक केस स्टडी लेके। Santorini, this is caldera in Greece. इससे पहले यहाँ पे बहुत बड़ा माउंटेन स्ट्रक्चर होता था, but it erupted somewhere in 1400, 1400 के टाइम पे फटा था, इतना बुरा फटा, देखो सारी जो है माउंटेन सब कुछ उड़ा दिया आसपास से। उसके बाद जो है मेडिटेरेनियन का पानी आ गया यहाँ पे। It was a mountain before, it is nothing now. ठीक है कि नहीं? So that huge was the explosion. And this is Anak Krakatoa. ठीक है, this was a volcano, active volcano found in the Indonesian island. Indonesian island में मिलता, इंडोनेशिया में मिलता था, one of the islands of Indonesia only. Java से थोड़ा जो है दूर आपको देखने को मिलेगा ये। पहले ये आइलैंड इतना, ये पूरा आइलैंड था, this was the whole island, ठीक है जी। But after there was a, there was a huge eruption in 1883, 1883 में ये फटा था एंड इतना बुरा फटा था कि दैट द ऐश क्लाउड, जो इसका गैस का ये ऐश का क्लाउड था, it went up 80 kilometres in air, 80 kilometre ऊपर ऑल्टीट्यूड तक पहुँचा था। And it was so loud that यहाँ से 3000 किलोमीटर दूर ऑस्ट्रेलिया में इसकी रोर सुनाई दी थी, 3000 किलोमीटर में। ठीक है, so these, these are calderas, they are like very very explosive. जब फटते हैं तो what happens, they blow up everything. Eventually the whole island was destroyed. ये सारा आइलैंड खत्म हो गया था। पहले बड़ा माउंटेन होगा, उसके बाद एक कोलैप्स कर गया, फिर पानी आ गया इसके ऊपर। सो दिस इज हाउ ऊपर से आपको इस तरह दिख रहा है। अच्छी बात यह है कि आफ्टर 1991 व्हाट हैपेंड, यहाँ पे दोबारा से एक छोटा सा आइलैंड निकल गया है और इसके ऊपर से आपको इरप्शंस होते दिख रहे हैं। Means it is still very active. पहले जो है 1883 में फटने के बाद 100 साल में कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे डॉर्मेंट पड़ा रहा, dormant type volcano, and eventually क्या हुआ, 100 ईयर्स के बाद दोबारा यहाँ पे एक्टिविटी स्टार्ट हो गई, गैसेस जो है वो इरप्ट हो रही हैं। ठीक है कि नहीं। 2018 में अभी इसकी, 2016-17 में इसकी अभी रिसेंट इरप्शन भी हुई है, but it was not that gigantic जैसे पहले हुई। ठीक है नहीं। जब लास्ट टाइम जो हुआ था, it is said that more than 36,000 people died, but we don't know how much this fact is true, but it is said that more than 36,000 people died because of the explosion. इतना ज़्यादा है कि फॉर टू, टू वीक्स इसके ऐश क्लाउड ने ऊपर घेर लिया था। For 2 weeks the whole South East Asia ने, uh, सनशाइन नहीं देखी थी। That the sky was crimson red.
Why it was crimson red? Because the ash cloud was covering the whole area. Because of ash के ऊपर जब वो सन की रेज टकरा रही थी तो it was giving that crimson red feeling, view, not feeling but ठीक है कि नहीं। So that is Anak Krakatoa, very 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 big explosion. ठीक है, फिर से एक बार ही देख लेते हैं। छह टाइप का वोल्केनो बेस्ड ऑन एक्टिविटी, छह टाइप के वोल्केनोज। फर्स्ट टू टाइप जो है वो दे आर बेस्ड ऑन कि जो लावा है वो क्या है, वो विस्कस बिल्कुल नहीं है, बसाल्टिक नेचर का है और बहुत ज्यादा बड़ा इरप्शन नहीं होता उसके अंदर। ठीक है, जनरली बहुत ज्यादा गैसेस, डस्ट, पायरोक्लास्टिक इस तरह की चीजें नहीं निकलेंगी उसके अंदर से। फिजर टाइप का वोल्केनो, दरार बनी, मैग्मा जो है वो पानी की तरह फ्लो होने लग गया। ठीक है जी, और बहुत दूर तक फ्लो होगा तो कंपैरेटिवली क्या आपकी वेरी जेंटल माउंटेन बनती है, जो वोल्केनिक माउंटेन बनेगी it will be very gentle. Second मैंने आपको बताया shield type of volcano. Shield क्यों? बिकॉज अगेन इस तरह का बहुत जेंटल डोम टाइप स्ट्रक्चर बना है इसका, बहुत ही जेंटल। ठीक है, एग्जाम्पल याद रखने आपको, मोनालुआ हो गया, किलुआ मैंने आपको बता दिया, गैलापागोस मैंने आपको बता दे, मिड अटलांटिक रिज सिस्टम बता दिया मैंने आपको। मैटर ऑफ फैक्ट हमारा जो डेक्कन पेनिनसुला वाला रीजन है या इंडियन पेनिनसुला वाला रीजन है, ये भी आपका एक एग्जाम्पल है फिजर टाइप वोल्केनो का। ठीक है कि नहीं। इसके बाद सेकंड टाइप का मैंने आपको बताया, this is very explosive in nature. इनका जो है एक ब्रॉडर अगर नाम लेना हो तो it is what, composite volcano या स्ट्रेटो वोल्केनो। बहुत ही स्टीप कोनिकल पीक्स बनेंगी इनकी एंड बहुत ही ज्यादा जो है लाउड इरप्शन होगा, बहुत ज्यादा गैस डस्ट पायरोक्लास्टिक्स के अंदर निकलेंगे। ठीक है कि नहीं, कंपोजिट वोल्केनो। इसका एक टाइप हो गया डोम वोल्केनो। डोम वोल्केनो क्या होगा, जब जब लावा जो है फ्लो कर रहा है एंड वो इस तरह की डोम स्ट्रक्चर्स बना रहा है। ठीक है कि नहीं। सेकंड वाला जो है it is what, it is ash and cinder cone. इसमें गैस जो है बहुत ज्यादा है एंड सिंडर्स निकलते हैं बाहर। ठीक है नहीं। थर्ड मैंने आपको बताया कैल्डरा, पूरा का पूरा कंपोजिट जो आपका स्ट्रक्चर है पूरा पूरा माउंटेन का वो एक्सप्लोड कर जाता है। ठीक है। एंड फोर्थ मैंने आपको ये बता ही दिया, दैट इज कंपोजिट वोल्केनो। ठीक है, हर एक के आपको एग्जांपल एक एक दो दो पता होने चाहिए। फिर हम देखते हैं फटाफट से distribution of volcanoes. Volcanoes distributed कहाँ पे हैं, किधर किधर आपको देखने को मिल रहे हैं। वेरी वेरी इजी, जिसको प्लेट टेक्टोनिक्स समझ में आ गया आपको पता होना चाहिए कि आपको वोल्केनोज कहाँ पे देखने को मिलेंगे। 80% of them are found in convergent plate boundaries. आया समझ में क्यों? बताने की, एक्सप्लेन करने की जरूरत तो नहीं है क्यों यहाँ पे मिलेंगे, बिकॉज कन्वर्जेंस हो रहा है, कन्वर्जेंस में आपको यहाँ पे वोल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिलती है। ठीक है नहीं। किस तरह के वोल्केनो होंगे कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज में? जनरली कौन से वोल्केनोज होंगे? It is that second type वाले कंपोजिट वोल्केनोज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, या स्ट्रेटो वोल्केनो, स्ट्रेटो या कंपोजिट ऑल द सेम बात होंगी। ठीक है, स्ट्रेटो वोल्केनोज या कंपोजिट वोल्केनो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। सेकंड, इसका exam, best example is Pacific ring of fire.
Pacific ring of fire में बताओ भी कौन कौन सी प्लेटें भिड़ रही हैं या प्लेट्स भिड़ रही हैं? कोई दो ऐसी प्लेट्स बता दो जो भिड़ रही हैं और इस करके इस तरह के। Mount Fujiyama Japan, so Japan में कौन कौन सी प्लेट्स भिड़ रही हैं? यूरेशियन प्लेट और पैसिफिक प्लेट, ठीक है कि नहीं? फिलीपींस, पिनाटुबो, कौन सी प्लेट भिड़ रही है? वो मैप खोल के तो बता दो, मैप खोल के भी नहीं पता चल रहा। Philippines plate and Pacific plate, ठीक है नहीं? इंडोनेशिया, कौन सी प्लेट भिड़ रही है? इंडोनेशिया में कौन सा बताया मैंने आपको? क्राकाटोआ, माउंट क्राकाटोआ बताया मैंने अभी आपको, मेरापी बताया मैंने आपको। यहाँ पे क्या हो रहा है, कौन सी दो प्लेट्स भिड़ रही हैं? इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट भिड़ रही है किसके साथ? सुंडा प्लेट, जो कि पार्ट है यूरेशियन प्लेट का, उसके साथ भिड़ रही है। सेंट हेलेंस, सेंट हेलेंस कहाँ पे बताया मैंने आपको भी? अमेरिका में। तो वहां पे कौन सी दो प्लेट्स भिड़ रही हैं? North American and Pacific plate. Mount Cotopaxi, it is also composite volcano. Cotopaxi कहाँ पे है? It is in South America, Andes में है। कौन सी दो प्लेट्स भिड़ रही हैं? South American plate and Pacific, oh sorry Nazca plate, not Pacific, Nazca plate, ठीक है। Mediterranean, Mediterranean area again convergent plate boundary यहाँ पे कौन सी दो प्लेट भिड़ रही है यहाँ पे मेडिटेरेनियन में? मैप देख के बताओ जल्दी, कौन सी दो प्लेट भिड़ रही हैं? ऊपर जो है इट इज यूरेशियन प्लेट, नीचे जो है it is African plate. Eurasian plate and African plate है कि नहीं? Eurasian plate and African plate भिड़ रही है। सो इटली ग्रीस वाले एरिया में आपको बहुत सारे volcanoes देखने को मिल रहे हैं। Example Stromboli, Etna, Vesuvius, Santorini, many of them. सारे जो सिसिल आइलैंड, जैसे ग्रीक अगर, अ, इटली के बारे में जानते हो तो सिसिल आइलैंड, उसके आसपास में सारे जो हैं they are mount, these are volcanoes located, ठीक है कि नहीं? फिर आता है mid Atlantic ridge system, 80% के आगे निकलो, मिड अटलांटिक डाइवर्जेंस हो रहा है वहां पे, ठीक है, तो वहां पे बहुत सारे वोल्केनिक इरप्शन देखने को मिल रहे हैं। फिर हॉटस्पॉट्स, कुछ एरियाज ऐसे भी है जहां पे एज इन सच कोई बाउंड्री नहीं है बट स्टिल वोल्केनिज्म बहुत एक्टिव है हॉटस्पॉट्स में, ठीक है कि नहीं? हॉटस्पॉट जैसे कि example Hawaii, Hawaii is a hotspot. मैंने बताया ना पैसिफिक प्लेट के बीचों बीच है, बिल्कुल बीचों बीच है, देखो बना ही देते हैं, लो ये देखो यहाँ पे आपको इस तरह से बन गया कैमरून, पैसिफिक के बिल्कुल बीचों बीच, ओ सॉरी आपका अफ्रीका के बिल्कुल बीच बीच में है, ठीक है, चलो बहुत हो गया। और भी बहुत हैं। किसी ने मूवी देखी है 2012? देखिए उसके अंदर वो ये लोग जो है, मैटर ऑफ फैक्ट पिछले हफ्ते आई रही थी यार, ठीक है, सोनी पिक्स में आ रही थी, आई डोंट नो। चलो एनीवेज, उसमें ये जो आपके मेन हीरो है वो कहाँ जाता है, येलोस्टोन नेशनल पार्क जाता है, जहाँ पे वो एक पागल इसको रेडियो वाला मिलता है, वो कहता है कि यहाँ से भाग जाओ, यहाँ पे एक सुपर मैसिव वोल्केनो फटने वाला है। तो वो देखो, वो येलोस्टोन नेशनल पार्क इज बिल्कुल बिल्कुल बीच में है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट के, तो वहाँ पे इतना बड़ा वोल्केनो कैसे फट रहा है, ठीक है जी, क्यों? बिकॉज अर्थ क्रस्ट, ये बोलते हैं कि अर्थ क्रस्ट की डिस्प्लेसमेंट हो रही है और इस करके बहुत सारा मैग्मा नीचे आ गया है इस पे, और यहाँ पे बहुत बड़ा वोल्केनो इरप्ट होता है। उसके बाद हमने वो मूवी में इफेक्ट देखे ही हैं, ठीक है। वो जो इरप्शन देखा आपने 2012 में, वो जो इरप्शन होता है येलोस्टोन नेशनल पार्क में, अगर किसी ने विटनेस किया है तो that is the caldera explosions. उसमें क्या होता है, सारा का सारा जो एरिया है वो पूरा एक्सप्लोड कर जाता है, एवरीथिंग गेट्स वाइप्ड आउट उस एरिया से, ठीक है, that is caldera type explosion. जो उसमें इस तरह से बड़े-बड़े इस तरह से पत्थर गिर रहे होते हैं, दे आर पायरोक्लास्टिक्स, ठीक है कि नहीं, जो इस तरह चीजें निकलती हैं। चलो जी, so this is the distribution. Mid Atlantic ridge system, देखो जो मैंने फिजर टाइप बोलकर बस हो गया, okay okay okay. So mid Atlantic ridge system में मैंने आपको एग्जांपल बताया, एग्जांपल देखो कैनरी आइलैंड्स, यहाँ पे मिलेंगे आपको कैनरी आइलैंड्स, अफ्रीका के और अमेरिका के बीचों बीच आपको मिलेंगे। ये अफ्रीका आ गया और ये आपका अमेरिका है, यहाँ पे कहीं पे कैनरी आइलैंड्स हैं। यहाँ पे क्या हुआ, नीचे जो है माउंटेन्स बनते बनते ऊपर आ गई हैं, वोल्केनिक माउंटेन्स जो ऊपर आ गए हैं, led to formation of volcanic islands, ठीक है जी। सो कैनरी आइलैंड्स आपको देखने को मिलेंगे, वोल्केनिक ओरिजिन के हैं, कैसे बने होंगे, वोल्केनोज ऊपर पहुँचे, मोल्टन मैग्मा अलावा ऊपर पहुँचा, कूल हो गया, आइलैंड बन गए। इसी के ऊपर और चले जाओ, यहाँ पे आइसलैंड के पास में आपको बहुत सारे आइलैंड, अ, देखने को मिलेंगे, बट ये नहीं मिलेगा आपको। This is called as Surtsey island, इसकी भी अपनी कहानी है। 1960 से पहले ये आइलैंड एग्जिस्ट नहीं करता था, वहाँ पे नहीं, मैप में नहीं मिलेगा आपको ये। ध्यान सुनो, 1960 से पहले this was not present on the map. Sixties में suddenly out of the blue पानी से बाहर आया और यहाँ पे आइलैंड बन गया था 1960 में। This was eventually called as Surtsey because Iceland में जो जिन गॉड्स का नाम दे रखा है, तो गॉड ऑफ फायर का नाम इसमें क्या है, सूटस्टे है, ठीक है जी। सो इस तरह का जो है आइलैंड बन के निकला था, this was called as Surtsey island, this is in Iceland, ठीक है जी। अब जो है यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो साइंटिस्ट्स हैं वो क्या करते हैं, वो यहाँ पे देख रहे हैं कि बेसिकली अब लाइफ कैसे ओरिजिनेट हो रही है या लाइफ किस तरह से यहाँ पे, आ, अपनी जड़ें फैलाती है। एवोल्यूशन को यहाँ पे एनालाइज करने का सबसे अच्छा आप कह सकते हो लैब है ये, जिसको हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, सूटस्टे आइलैंड्स।